तो दोस्तो सोटकेट के चक्कर में पानी में चलना पड़ रहा है हमें आप मेरे पीछे देख सकते हैं कितनी रियाली है हलो दोस्तो वेलकम टू माइन न्यू ब्लोग आप सब कैसे हो आसा करता हूँ सब बढ़िया होंगे तो दोस्तो मैंने कभी भी मेरी वीडियो में घर से ब्लोग नहीं बनाया है पर मैं आज घर से ब्लोग बना रहा हूँ क्योंकि हम आज पेदल यात्रा करेंगे पेदल अनुमान जी के जाएंगे यहां से लगबो 20 किलोमेटर दूर है तो वीडियो में कापी मज़ा आने वाला है उससे पहले बता दू हमारे याँ पर एक कमरा है जिसमें हम 6 जने रहते हैं तो गाइस हम पहले ना लेते हैं उसके बात चलेंगे अनुमान जी के पेदल लिए तो दोस्तो मैं ना चुका हूँ यह है अनुमान जी की गदा तो दोस्तो इसको बनवाने के लिए कापी पैसे लगे है पूरे 11 रुपे लगे हैं दोस्तो तो दोस्तो मैं मज़ाग कर रहा हूँ अब हम इनके सिंदू लगाते हैं तो दोस्तो अनुमान जी की गदा के कलर कर रहे हैं तो पूरी लाल लाल हो चुकिये हैं दोस्तों तो दोस्तों हमने गोटे के कलर कर दिया है पूरा लाल हो गया है और मेरा आज भी पूरा पर गया है दोस्तों अब हम आज दो लेते हैं तो दोस्तों हमने आज भी दो लिये हैं पूरे लाल हो चुके हैं दोस्तों अब हम माडल चलते हैं अनुमान जी की जंडी लेकर आते हैं तो दोस्तों अभी हम माडल जा रहे हैं जंडी लेने अनुमान जी की तो दोस्तों हमने वाजार से अनुमान जी की जंडी और मेरे छोटे भाई के लिए चपल ली है तो दोस्तों अब हम घर पर चलेंगी तो दोस्तों हम गर पर आचुके हैं अब अनुमान जी के जा रहे हैं यह है अनुमान जी के जंडी तो दोस्तों हम गाउं के बाहर आचुके हैं मैं और मेरी बेहिन और मेरी मम्मी तीनों जा रहे हैं पेदर तो दोस्तों सोटके चक्र में पानी में चलना पड़ रहा है हमें आप मेरे पीछे देख सकते हैं कितनी अरियाली है तो दोस्ता हम पानी से बाहर निकल चुके हैं तो दोस्तों कितना शांदार नजा रहा है देखिए आप इस जगह पर मैं भी पहली बाहर आया हूं तो दोस्तों आप देख सकते हैं सुनसान जगह तो दोस्तों फाइनली सही रास्ते पर आ चुके हैं हम अब सही जा रहे हैं रोड रोड पर तो दोस्तों आदा रस्ता पार हो चुका है अदा रस्ता वाइब कि अब रस्ते में चायवाय पी लेते हैं तो हमने चायवाय पी ली हैं वापस चड़ने लग गए हैं तो दोस्तों ये है कालास का तलाव अब हम हनुमान जी के मंदिर के पास में आ चुके हैं काफी बड़ा है दोस्तों यह तलाव तो दोस्तों फाइनली मंदिर पर आ चुके हैं चोटा सा मंदिर है तो दोस्तों अनुमान जी के दर्शन भी हो चुके हैं अब हम घर पर चलते हैं तो दोस्तों फाइनली घर पर आ चुके हैं खाना वाना भी खा लिया है अभी बज़े आठ तो दोस्तों आज का ब्लोग यही पर समाप्त करता हूं आसा करता हूं आपको यह ब्लोग पसंद आय होगा अगर दोस्तों मेरा व्लोग थोड़ा सा भी आपको बसना है तो प्लीस मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए मिलते हैं किसी और मज़ेदार वीडियो में तब तक के लिए बाइबाइब